आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिसकस करेंगे SS304 और SS306 के बीच में क्या डिफरेंस होता है SS का मतलब है Staleness Steel तो सबसे पहले जान लेते हैं कि जो Steel है वो Iron और Carbon का एक Alloy होता है और Steel मेंली दो टाइप का होता है Plain Carbon Steel और Alloy Steel Plain Carbon Steel तीन टाइप का होता है Low Carbon Steel, Medium Carbon Steel और High Carbon Steel और जो Alloy Steel है वो दो टाइप का होता है Low Alloy Steel और High Alloy Steel जो High Alloy Steel होता है इसमें जो Main Alloying Element होता है वो 8% से जादा रहता है और जो Staleness Steel है वो High Alloy Steel के अंतरगत आता है जो Staleness Steel है इसका जो Main Alloying Element है वो Chromium रहता है और stainless steel के जितने भी grade हैं उन सभी में जो chromium है वो at least 10% होता है इससे ज़्यादा हो सकता है लेकिन 10% तो कम से कम होता है जो stainless steel है उसकी भी further categorization है जैसे ferritic stainless steel, martensitic stainless steel और austenetic stainless steel जो SS 304 और SS 316 है ये austenetic stainless steel के अंतरगत आता है और austenetic stainless steel non-magnetic होता है और इस steel में जो chromium की composition है वो 16% से 25% के बीच में vary करती है तो बात करते हैं SS 304 और SS 316 की composition के बारे में जैसा कि अगर हम देखें जो chromium SS 304 में वो 18% से 20% के बीच में हो सकता है manganese maximum 2% हो सकता है nickel 8% से 10.5% के बीच में रहता है और SS 316 के case में chromium 16% से 18% होता है manganese 2% होता है nickel 10% से 14% के बीच में हो सकता है और molybidnam 2% से 3% के बीच हो सकता है SS 304 में molybidnam नहीं होता तो सीधा सा difference यहीं नजर आता है कि जो SS 316 है इसमें अलग से composition add की जाती है molybidnam के रूम में और nickel का जो content है वो भी ज्यादा रहता है और जो austenetic stailness steel की अगर हम बात करें इसका जो corrosion resistance है बहुत भी बड़िया होता है लेकिन इन दोनों grades के बीच में जो SS 304 का corrosion resistance है उसे हम better मान सकते हैं लेकिन SS 316 का corrosion resistance है वो best होता है क्योंकि जब हम sea water जैसा अगर आप देखें कुछ ऐसे हम product बनाते हैं जो sea water में इस्तेमाल किये जाते हैं जैसे अगर हम बात करें जो marine के जो भी product है marine मतलों कि जो smoothry product जैसे कोई भी sea water में जो boat हम इस्तेमाल करते हैं sip वगरा का हम use करते हैं तो जो sea water है उसके अंदर salt होता है तो एक परकार से बात आती है chemical resistance की जब इन दोनों में देखा जाता है तो SS304 का chemical resistance इतना अच्छा नहीं होता जितना SS316 का होता है इसका कारण होता है इसमें nickel और molybidum की जो extra amount add की गई है उसके कारण SS316 का corrosion resistance और chemical resistance chemical resistance किसके respect में chloride, acid, alkalis तो इस case में SS316 का बहुती बढ़िया होता है इसलिए हम इसे marine application में इसका इस्तेमाल किया जाता है अगर हम बात करें melting point की अगर बात की जाए जो SS304 है इसका melting point ज्यादा होता है 1400 से 1450 degree Celsius के बीच में रहता है और जो SS316 है इसका जो melting point है वो 1375 degree Celsius से 1400 degree Celsius के बीच में रहता है उसके बाद बात आती है formability की formability का मतलब अगर हम समझें ये एक परकार से उस material की वो ability होती है कि उसमें plastic deformation हो जाती है बिना उसका damage हुए बिना किसी cracking के बिना किसी necking के बिना किसी tearing के वो अगर material हो जाता है उसका plastic deformation तो उसकी formability अच्छी मान ली जाती है SS 304 की जो formability है वो बहुती बढ़िया होती है लेकिन SS 316 में जो molybdenum को add किया गया है उसके एक adversely effect रहता है जिसके कारण इसकी जो formability है वो कम होती है इसलिए जो SS 304 है इसका इस्तिमाल हम कियर करते हैं आई fittings के जो भी products है जो भी band बनाने में इसका इस्तिमाल किया जाता है उसके बाद बात आती है cost की जैसा कि हमें पता है कि दोनों जो steel grade है अगर SS 304 की बात करें ये पूरे world वे most preferable रहता है stainless steel के case में और जो second choice रहती है वो SS 316 की रहती है अगर cost को देखें SS 304 की cost कम होती है SS 316 की जो cost है वो slightly जादा होती है तकरीबन 40% higher होती है SS 304 के मुकाबले क्योंकि इसमें जो additional जो composition एड किया है nickel और molybdenum उसके कारण इसकी जो cost है वो बढ़ जाती है और उसके बार बात आती है application की कि हम कहाँ इसको इसको इस्तेमाल करते हैं application की बात करें जो SS 304 है इसको हम dishwasher बनाने में इसका इसका इस्तेमाल कर सकते हैं heat exchanger इससे बनाए जाते हैं microwave ovens बनाए जाते हैं kitchen का जो sink है वो बनाए जा सकते है जो commercial food processing equipment बनाए जाते हैं wheel covers इससे बनाए जा सकते हैं अगर हम बात करते हैं SS-316 की जो applications वो क्या रहती हैं जैसा अगर आप देखें जो CPA boat हम इस्तेमाल करते हैं उसमें जो boat intake trainer है वो इससे बने होते हैं boat locker इससे बने होते हैं boat rail इससे बनी होती है जो surgical instrument है जो भी equipment है जो medical equipment है वो SS-316 से बनाए जाते हैं ये अगर हम देखें needle carteries हैं और जो chemical या pharmaceutical जो industries हैं उसमें जो pressure vessel tank इस्तेमाल होते हैं वो SS-316 से बने हो सकते हैं paper industry में SS-316 का बहु ज़्यादा use होता है gas refinery equipment SS-316 के बने होते हैं marine application के हम बात कर चुके हैं तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में आपके साथ discuss किया कि stainless steel के जो बहुत ही most demanding जो grades हैं SS-316 और SS-316 के बीच में क्या-क्या differences हैं अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा आप इसको like कर सकते हैं share कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ साथ आपिसे हैं